हम आकाश्वाणी बीका निर्कीट घुलामरू चैनल से बोल रहे हैं आईए सुनते हैं एहंकार विशेपर आज का विचार वाचकस्वर है शिरी मिलिंद पांडे का अहम हमारा स्वरूप नहीं है अहम दृश है और जानने आता है जैसे सुरी का प्रकाश व्यापक होता है और उसके अंतरगत वस्ते में दीखती है ऐसे ही एक व्यापक ज्यान के अंतरगत अहंद ही दिखता है जैसे आकाश में अनेक तारों के होने पर भी आकाश का दिभाग नहीं होता एक आगाश के अंतरगत ही अनंत तारे दीखते हैं ऐसे ही एक ग्यान के अंतरगत अनंत अहिंकार अर्थात मैं पन दीखते हैं जैसे सब के सब तारे एक आगाश में हैं ऐसे ही सब के सब अहिंकार एक ही ग्यान में हैं वर ग्यान हमारा स्वरूप है अहम हमारा स्वरूप नहीं है अहम को अपना स्वरूप मान लिया जाए यही हम से गलती होती है स्वरूप तो अहम को प्रकाशित करने वारा है जैसे हम आँख से सब वस्तियों को देख सकते हैं पर आँख से आँख को नहीं देख सकते कि जिससे सब देखता है वही आँख है ऐसे ही जिससे मैपन देखता है वही तत्व है तात्वर्य है कि मैपन इदन्ता से देखता है पर मैपन को देखने वाला तत्व इदन्ता से नहीं देखता जागरत, स्वप्न, सुशुप्ति आदि अवस्थाएं जाने में आने वाली है जागरत और स्वप्न में तो एहम रहता है पर सुशुप्ति में एहम नहीं रहता अपिदु अविद्धा में लें हो जाता है जानमात्य प्रतीति का प्रकाशक आश्य और आधार है तात्पर है कि प्रकाशित होने वाली वस्थु हमारा स्वरूप नहीं है जागरत, स्वप्न, सुशुप्ति आदि अवस्थाएं अलग-अलग हैं लेकिन उनको प्रकाशित करने वाला ज्यान अलग-अलग नहीं हो सकता ऐसी ही उत्तप्ति, स्थिति और दुले, आदि, मध्य और अंत, भूत, भविश्य और वर्दमान आदि सब के सब एक क्यान के अंतरगती प्रकाशित होते हैं जैसे प्रकाश के अंतरगत आदिन आते हैं जाते हैं पर प्रकाश हाता जाता नहीं है सब आजाएं तो प्रकाश रहता है, सब चले जाएं तो प्रकाश रहता है, थोड़े आजाएं तो प्रकाश रहता है, कोई मा आए तो प्रकाश रहता है, प्रकाश में न कोई बाधा लगती है, न कोई हान होती है, न कमी होती है, न व्रद्ध होती है, न परिवर्दन होता है संसार में कभी अनकूलता आती है, कभी ततिकूलता आती है कभी सुख होता है, कभी दुख होता है लेकिन स्थाइत्व हमें ज्your एहिंकार इस विश्य पर अभिया पाचका विचार सुन रही थे वाचक स्वर्था शुरी मिलिन दपांडे का आकाईश्वाणी बीकानेर का ये ढोला मारू चैनल है